इलेक्ट्रिकल Easy में आपका स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूँ कि जो हम लोगों ने पिछले वीडियो में घर का नक्शा बनाया था और उसमें slab piping के लिए जो भी प्रोसीजर फॉलो करना था, प्लानिंग को फॉलो करना था, उस प्लानिंग के हिसाब से हम लोगों ने किचन के लिए, पूजा रूम के लिए, गेस्ट रूम के लिए, ये living room के लिए और बाथरूम के लिए, गैरेज के लिए, इन सभी के लिए हम लोगों ने लेआउट तैयार कर लिया था। और अब हम ये बात करेंगे कि जो 21 दिन के बाद छत ढला जाने के बाद 21 दिन होते हैं, 21 दिन बाद जो सेंटरिंग हमारा खुलता है, तो सेंटरिंग खुलने के बाद जो होता है सेकेंड प्रोसेस होता है, वो होता है कि प्लानिंग के हिसाब से switch बोर्ड सेट करना, पावर सॉक मतलब पावर सॉकेट के लिए बॉक्स सेट करना, उसके बाद अपना होल्डर सेट करना और सीलिंग रोज़ अगर लगाना है सीलिंग रोज़ सेट करना। मतलब कहने का अर्थ है कि वॉल फिटिंग जितने भी प्लानिंग के हिसाब से करनी होती है वो हम लोग करते हैं। तो इस पूरे डायग्राम में तो हम लोगों ने देख लिया है slab piping का तरीका क्या होता है। अब हम लोग देखेंगे कि अगर कैसे जो है पाइप सेट होता है और उसमें क्या-क्या चीज़ों का हमें ध्यान देना होता है, इस चीज़ को हम लोग हमेशा देख के चलेंगे। तो मैं इसमें आपको एक सेक्शन वाइज करके दिखाते जाऊंगा कि कैसे रूम का होगा, कैसे किचन रूम का होगा, कैसे बाथरूम का होगा। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि हम लोग जो हैं, जो हमारे साउथ वेस्ट साइड में जो हमारा कमरा था, living room था, उसका मैंने एक कह सकते हैं कि साइड व्यू और टॉप व्यू दोनों को रिप्रेजेंट करके आपको समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे आपको ये इमेजिनेशन करना पड़ेगा, कल्पना करना पड़ेगा कि आप जो है इधर जो गेट था रूम में घुसने का, उससे आप प्रवेश कर रहे हैं। प्रवेश करने के बाद आपको चूँकि अंदर का जो है हमारा टॉप व्यू बता रहा है, अंदर का ये जो वर्गाकार दिख रहा है वो टॉप व्यू बता रहा है, ये दीवार का ऊपरी भाग दिख रहा है, ठीक है, ऊपरी भाग दिख रहा है, ऊपरी भाग दिख रहा है, ऊपरी भाग दिख रहा है, ये टॉप व्यू हो गया, ठीक। लेकिन अगर आप सपोज कीजिए कि आप एंट्री कर रहे हैं रूम में, तो आपको साइड व्यू दिखेगा इस दीवार का, ठीक है। तो साइड व्यू में आपको दिखेगा इस प्रकार से, ये दीवार एक हो गया इस साइड का, वेस्ट साइड का। उसी प्रकार से इधर देखिएगा ईस्ट साइड में अंदर घुसकर, तो ये दीवार, ये दीवार का साइड व्यू इस प्रकार से दिखेगा, जिसमें कि आपको गेट मिलेगा, ठीक। फिर अगर आप नॉर्थ साइड देखते हैं तो नॉर्थ साइड में चूँकि यहाँ कोई ऐसा विंडो विंडो की बात नहीं है, तो ये कम्प्लीटली दिखेगा, ठीक है, इस तरह से दीवार दिखेगा कंप्लीट। और साउथ साइड में आप देखिएगा तो आपको कंप्लीट साउथ साइड का दीवार दिखेगा, क्योंकि यहाँ पे भी विंडो विंडो नहीं दिया गया है। हो सकता है अलग कंस्ट्रक्शन में विंडो मिल सकता है, इधर भी और इधर भी, लेकिन इसमें नहीं दिया है। जैसा नक्शा में दिया हो उस हिसाब से प्लानिंग चलता है। तो नॉर्मली जो होता है आपका कोई भी व्यक्ति जो होता है 10 से 11 फीट, मतलब कहने का अर्थ है नीचे के धरातल के दीवार से लेकर ऊपर तक का हाइट 10 से 11 फीट के बीच में लोग देते हैं, ठीक है, 10 फीट से लेकर 11 फीट तक के बीच में, ठीक है। तो ये 10 से 11 मान, मान लेते हैं कि चलिए इस रूम इस कमरे का जो है हाइट जो है धरातल मतलब दीवार की मैक्सिमम ऊंचाई 10 फीट दी गई है, तो 10 फीट इसका भी रहेगा, 10 फीट इसका भी रहेगा, 10 फीट ईस्ट का भी रहेगा, 10 फीट नॉर्थ का भी रहेगा। मतलब चारों फलक जो है एक हाइट के होंगी, ठीक है, चारों फलक क्या होगी, एक हाइट की होगी। अब समझना ये होगा कि कहाँ पे कैसे कैसे जो है आपका कंस्ट्रक्शन होता है अंदर में विंडो का, गेट का, तो ये समझ के चलना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि ये विंडो है, तो विंडो के जस्ट ऊपर टी बीम दिया रहता है, टी बीम जो चारों ओर घुमा हुआ रहता है, चारों ओर घुमा हुआ रहता है। तो विंडो ऊपर से छत का सबसे लास्ट ऊपर ऊंचाई से विंडो के ऊपरी लाइन जो होता है वो लगभग डेढ़ फीट के, डेढ़ फीट के साइज़ में रहता है। मतलब कि ऊपरी किनारा और विंडो का ऊपरी किनारा दोनों के बीच डेढ़ फीट का अंतर रहता है। फिर उसी प्रकार से आपका गेट जो है, गेट का और ऊपरी छत का डेढ़ फीट रहेगा। मतलब अगर चारों बगल विंडो है तो विंडो का ऊपरी किनारा और गेट का ऊपरी किनारा हमेशा ऊपर वाले छत के किनारे से लगभग डेढ़ फीट का अंतर में रहता है। इस चीज़ का ध्यान देते हैं हम लोग, देख लेते हैं। अब जैसे कि हम लोग देख सकते हैं इस डायग्राम में कि हम लोगों ने प्लानिंग के हिसाब से एक switch_board मैंने यहाँ पे किया था, इसलिए यहाँ पे हम लोगों ने switch_board की प्लानिंग के हिसाब से यहाँ पे बैंड गिराया है। ठीक, उसके बाद जो है हम लोगों ने एसी के लिए यहाँ पर बैंड गिराया है। ठीक, फिर उसके बाद नॉर्थ साइड में अगर टीवी चलाना है तो टीवी के लिए हम लोगों ने बीच सेंटर पे, बीच सेंटर पे हम लोग नहीं देंगे, क्योंकि बीच सेंटर में इसलिए क्योंकि टीवी बीच सेंटर में हो जाएगा तो टीवी से बोर्ड ढक जाएगा, इसलिए थोड़ा साइड में कह सकते हैं कि लगभग दो फीट इस किनारे से लगभग दो फीट अंतराल में हम लोग यहाँ पे switch_board डाल सकते हैं। मतलब यहाँ से लेके इस किनारे के बीच दो फीट का बस रखेंगे गैप। ठीक, और साथ ही साथ हम लोगों ने इधर साउथ साइड में बैंड गिराया है, ये भी दीवार से लगभग आपको दो फीट के आसपास अंतर में रहेगा। ठीक, यहाँ पे क्या था, बेड स्विच के लिए हम लोगों ने किया था। ठीक है, बेड स्विच के लिए। तो ये तो मैंने टॉप व्यू के हिसाब से आपको बता दिया, लेकिन अगर हम एंट्री करते हैं और तब देखते हैं कि हमारा बैंड कहाँ कहाँ गिरा है, तो हम साउथ साइड से लेते हैं। तो साउथ साइड से लेंगे तो हमारा बैंड जो है जस्ट इसी को फॉलो करते हुए, इसको फॉलो करते हुए जो है बैंड जो गिरा है उसको फॉलो करते हुए यहाँ देखें तो हमारा बैंड सेम यहाँ पे मिलेगा। ठीक है, बैंड यहाँ गिरा हुआ मिलेगा। ओके, साउथ में। फिर एसी का देखते हैं तो एसी का देखते हैं तो यहाँ पे सेम इसमें इसके बगल में हमको मिल जाएगा बैंड गिरा हुआ। जब सेंटरिंग खुल जाता है तब मिलेगा बैंड गिरा हुआ, ठीक। उसके बाद इस switch_board में देखते हैं ईस्ट साइड में, तो सेम इसके सामने आपको यहाँ पे बैंड गिरा हुआ मिलेगा। तो कहने का अर्थ ये है कि टॉप व्यू में जो बैंड का पोजीशन था, साइड व्यू में एकदम उसी डिस्टेंस में मिलेगा यहाँ पर, ठीक। सेम फिर यहाँ पे हम लोग का जो टीवी के लिए बैंड गिराया हुआ है, तो वो बैंड हमें यहाँ पे दीवार से इस किनारे से इस किनारे से दो फीट दूरी में यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हमको बैंड मिल गया, ठीक है। तो दीवार का अब यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है कि दीवार का कहीं धरातल से कौन जुड़ा हुआ है सिरा, तो धरातल से नीचे वाला जुड़ा हुआ है। ये बॉटम हो गया दीवार का और ये टॉप हो गया। ओके, तो ये बॉटम हो गया, ये बॉटम हो गया इसका, इसका बॉटम ये हो गया, दोनों के लिए बॉटम ये हो गया, टॉप ये हो जाएगा, क्लियर। फिर यहाँ बॉटम होगा और ये टॉप हो जाएगा दीवार का, कंफ्यूज नहीं होना है। उसके बाद साउथ में भी वैसे ही ये बॉटम हो जाएगा और ये टॉप हो जाएगा, ठीक है, टॉप हो गया। अब हम लोग को देखना है क्या कि हम लोग का आगे का प्रोसीजर जो होता है वो कैसे होता है। तो हम लोग जानते हैं कि ऊपर से बैंड गिरा है तो लगभग हम लोग ऊपर से डेढ़ फीट के आसपास जो है इस बैंड गिरा हुआ है वहाँ से डेढ़ फीट मिलाकर लगभग विंडो के किनारे में झिर्री काटते हैं, झिर्री कटता है और यहाँ पर झिर्री कटकर यहाँ पर दो मॉडलर का दो मॉडलर का G.I बॉक्स लग जाता है एसी के लिए, ठीक है, G.I बॉक्स, ठीक। और फिर उसके बाद नीचे से लगभग बावन इंच के करीब में लेकर चलें नीचे से नाप कर, तो यहाँ पे हमारा लगभग एक दो मोटलर का और लगा देते हैं G.I बॉक्स, बॉक्स किस लिए लगता है? एक में सॉकेट लग जाएगा, एक में ऑन ऑफ़ करने के लिए स्विच या एमसीबी लग जाएगा, ठीक है? एमसीबी लगाया जाता है वैसे, पच्चीस सी का एमसीबी लगा दिया जाता है। तो ये क्लियर हो गया। अब इसी का हम लोगों ने झिझरी काट के बॉक्स और दो मोटर का लगा दिया। क्लिप ठोक देंगे, उसका सही सीधा पोजीशन देख लेंगे और उसमें भी छेद दिया रहता है, उसमें क्लिप ठोक के सीधा कर देंगे, ठीक है। अब हम लोग आते हैं साउथ साइड में। तो साउथ साइड में जो होता है, हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर हम लोग आठ मॉडलर का अब नीचे से बावन इंच छोड़ते हुए, बावन इंच छोड़ते हुए निशान लगाने के बाद वहाँ पर हम लोग निशान लगाने के बाद हम लोग ऊपर से जो बैंड गिरा है उससे सीधा झिर्री काटते हुए, ठीक है, सीधा झिर्री काटते हुए हम लोग यहाँ पर आठ मॉडलर G.I बॉक्स का, आठ मॉडलर का G.I बॉक्स लगा देते हैं, ठीक है। G.I बॉक्स लग गया आठ मॉडलर का। अब एक और चीज़ मैं कहना चाहूँगा, इनकेस आपके कस्टमर ने आपको बताया कि कम से कम एक होल्डर या मिनिमम दो होल्डर रहने चाहिए घर में, तो उस केस में आप एक काम कर सकते हैं कि आठ मॉडलर के ऊपर ऊपर पाइप को मिलाने के लिए तीन छेद दिए हुए होते हैं, छेद होल्स दिए रहते हैं, वहाँ से हम लोग एक झिर्री काटेंगे, ठीक, और ऊपर छत से लगभग डेढ़ फीट नीचे हम लोग इस इधर मोड़ कर सेंटर लेते हुए दीवार का, अगर मानिए कि दस फीट है चौड़ाई तो पाँच फीट सेंटर लेते हुए एक जंक्शन बॉक्स लगा देंगे। क्लियर? क्या है? जंक्शन जीबी जंक्शन बॉक्स है, ठीक है। तो यहाँ एक होल्डर लग गया। फिर अब हम लोग देखेंगे switch board side. तो switch board side देखते हैं तो हमारा बैंड यहाँ गिरा हुआ है, तो हम लोग यहाँ से अब देखिए विंडो जो होता है लगभग आपको चार फीट के आसपास का विंडो होता है, सॉरी डोर होता है, कितना, चार फीट के आसपास मान के चलिए चार फीट आपका विंडो डोर का चौड़ाई होगा, सॉरी विंडो कर रहे हैं, डोर का चौड़ाई होगा। तो आपको जो बैंड गिराना होता है या बैंड गिर गया है तो हमको बॉक्स जो फिट करना होता है लगभग यहाँ से आधा फीट छोड़कर, यहाँ से क्या आधा फीट छोड़कर, मतलब विंडो का जो ये किनारा है इस किनारे से आधा फीट छोड़कर हम लोग बॉक्स को सेट करेंगे। और इनकेस अगर पाइप थोड़ा इधर लग भी गया है, मतलब कहने का है थोड़ा सा नज़दीक लग गया है, तो हम लोग क्या करेंगे, जैसे कि यहाँ बॉक्स हम लोग यहाँ पे सेट करेंगे कौन सा मॉडलर का, बारह मॉडलर, बारह मॉडलर का, बारह मॉडलर का सेट करेंगे। ठीक, अब बारह मॉडलर का क्यों सेट करेंगे इसके बारे में मैं चर्चा बाद में बताऊंगा। बारह मॉडलर का हम लोग सेट करेंगे G.I बॉक्स, और उसके बाद इस पाइप को हम लोग झिर्री काट के इस बॉक्स से मिला देंगे। ठीक, इनकेस अगर दो होल्डर लगाने की बात उठ गई है तो हम लोग एक पाइप यहाँ से लेंगे, उसका झिर्री काटेंगे सेम टू सेम जो हम लोगों ने साउथ साइड में जो प्रोसीजर किया था उसी हिसाब से, साउथ साइड में जो प्रोसीजर किया था उसी हिसाब से। ठीक है, यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, झिर्री काटेंगे ऊपर से डेढ़ फुट छोड़कर, डेढ़ फुट छोड़ के, नहीं तो पाँच ईंटा गिन लीजिएगा, पाँच या छः ईंटा गिन लीजिएगा, उसी के आसपास होगा। और उसके बाद आपका इसका सेंटर लेकर, दीवार का सेंटर लेकर हम लोग यहाँ पे होल्डर लगा देंगे, मतलब जंक्शन बॉक्स लगा देंगे। होल्डर तो बाद में लगता है, जंक्शन बॉक्स लगा देंगे। ठीक है, बात समझ में आ गया क्या? तो इस तरीके से हम लोग दो होल्डर यहाँ पे, एक ईस्ट साइड में एक साउथ साइड में हम लोगों ने फिक्स कर दिया है। ठीक है, और यहाँ पे हम लोगों ने सभी बोर्ड की धरातल से ऊंचाई जो होगी वो लगभग आपका बारह इंच के आसपास होगी, ताकि सभी चारों बगल बोर्ड जो है, जो मिनिमम जो सबसे नीचे वाला बोर्ड है वो बावन इंच में सेट हो, एक बराबर दिखे, दिखने में सुंदर दिखे, ठीक है। फिर उसके बाद आपका आता है नॉर्थ साइड, वहाँ पे हम लोगों ने दीवार से दो फीट हट कर बैंड गया था टीवी के लिए, तो वो भी जो है आपको नीचे से बावन इंच छोड़कर झिरी काट कर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आठ मॉडलर का बॉक्स लगा देंगे। कितना? आठ मॉडुलर, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पे आपको दो बैंड गिरा गिरा हुआ मिलेगा। वो क्या क्यों मिलेगा? एक डिश टीवी के तार के लिए होता है। वो कैसे होता है मैं समझा देता हूँ। जब हम लोग छत का पाइप डालते हैं तो उस समय यहाँ पे ऐस इस प्रकार से बैंड गिराते हैं, जैसे कि समझा देता हूँ आपको। ये सपोज कि इस साइड का जो हम लोग बैंड गिराते हैं वो कुछ इस प्रकार से होते हुए एक बैंड इधर और एक बैंड जो है छत से निकला हुआ ऐसे, ये छत से निकला हुआ है और ये आपको टीवी टीवी के जो पावर सप्लाई बॉक्स है वहाँ के लिए होता है। तो यहाँ पे हमको इस प्रकार से ये टीवी के लिए चला गया और ये छत पे डिश एंटीना के लिए, ठीक है, डिश एंटीना, डिश के लिए डिश एंटीना, मतलब कहने का अर्थ ये सेटअप बॉक्स के लिए चल जाएगा। सेटअप बॉक्स टीवी वाला सेटअप बॉक्स के लिए, ऊपर वाला डिश एंटीना के लिए। तो उसको हम लोग कुछ एस एस शेप बनाकर जो है लगाते हैं। तो यहाँ पे हमारा, जैसे कि मैं बता रहा था, यहाँ पे टीवी साइड के लिए दो बैंड मिलेगा, एक तो सप्लाई वाला जो कि फैन बॉक्स से आया था और एक जो है जो हम लोगों ने एस टाइप का शेप बनाया था एंटीना के लिए वो मिलेगा। उसको भी झिर्री काट कर हम लोग आठ मॉडलर के बॉक्स से मिला देंगे, ठीक। तो इस प्रकार से हम लोग चारों बगल जो है हम लोगों ने अपना आवश्यकता अनुसार झिर्री काट के बॉक्स सेट कर दिया गया, ठीक है। अब यहाँ बात उठता है कि हम लोगों ने जो अलग-अलग जगह में अलग-अलग साइज़ के G.I बॉक्स लगाए हैं, उन, उनको लगाने का क्या कारण था। तो उसको समझने के लिए सबसे पहले चलते हैं स्विच बोर्ड पास। तो स्विच बोर्ड में हमारा पहले देखते हैं कैसे हम लोग डिसाइड करते हैं कितना मॉडुलर का मिनिमम होना चाहिए बोर्ड, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं हमारा ऊपर छत का लाइट कितना है, एक दो तीन चार, एक पाँच फैन बॉक्स को मिलाकर पाँच पॉइंट तो ऐसे बन रहा है। फिर दो होल्डर, एक एक जो है साउथ साइड में होल्डर है, ठीक है, और एक जो है ईस्ट साइड में होल्डर है, ठीक है, उस हिसाब से हो गया। तो टोटल कितना हो गया, पाँच दो सात, मतलब सात पॉइंट का हमारा सेवन पॉइंट तो यहाँ बन रहा है। कितना पॉइंट बन रहा है, सेवन पॉइंट, मतलब सेवन तो स्विच यूज होगा, ये तो कंफर्म है, सेवन स्विच, ठीक। अब देखिए फैन के लिए एक डिमर भी चाहिए, डिमर, अभी मैं बड़े मॉडल का बात कर रहा हूँ, ठीक है। सेवन पॉइंट स्विच बोर्ड के लिए चाहिए, ठीक, सेवन मतलब सेवन पॉइंट चाहिए स्विच, सेवन पॉइंट के लिए स्विच हो गया। फैन के लिए डिमर चाहिए, फिर इंडिकेटर चाहिए, इंडिकेटर बात समझिएगा। फिर उसमें सॉकेट चाहिए, दस एम्पेयर का सॉकेट, दस एम्पेयर सॉकेट चाहिए, ठीक। उसके बाद सिक्स सी एम सी बी चाहिए, हम्म। उसके बाद और क्या बचा, तो यहाँ देखते हैं सात पॉइंट सात स्विच तो हो गया, तो सात एक आठ एक नौ एक दस एक ग्यारह, ग्यारह, ठीक, ग्यारह। और सॉकेट को कंट्रोल करने के लिए भी तो एक स्विच चाहिए, प्लस स्विच, तो टोटल हमारा हो जा रहा है बारह। बारह जो है उसमें बारह, अब सिंपल अर्थ में मैं कहूँ तो बारह मॉडुलर के जो स्विच बोर्ड है उसमें सात पॉइंट यूज हो जाएगा, एक डिमर यूज हो जाएगा, एक इंडिकेटर यूज हो जाएगा, एक सॉकेट और स्विच कॉम्बिनेशन यूज हो जाएगा और six C M C B use हो जाएगा, ठीक है।
तो ये यूज हो जाएगा। तो इस हिसाब से हम लोग बारह मॉडलर को फिट किए हैं। अब दो मॉडलर में मिनिमम जो आता है G.I बॉक्स दो मॉडलर का आता है। तो हम एक मिनट, जैसे कि इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया है, सॉरी फॉर that, फिर से काउंट करना ही अच्छा रहेगा। सात पॉइंट हो गया, एक फैन डिमर, एक आठ हो गया, इंडिकेटर एक नौ हो गया और नौ हो गया। उसके बाद उसके बाद देखते हैं एक सॉकेट जो है दो पॉइंट दो मॉडलर हो जाता है, तो नौ दो ग्यारह और सिक्स ही लगाते हैं दोबारा, तो एक स्विच के लिए जगह नहीं बच पा रहा है। सॉकेट जो होता है दो जगह लेता है, मतलब दो मॉडलर का जगह लेता है। तो सात तो ये हो गया, फैन डिमर एक आठ हो गया, इंडिकेटर एक नौ हो गया, और नौ और सॉकेट जो लेगा दस एम्पियर का वो नौ दो एक ग्यारह हो गया, एक बारह हो गया। तो सॉकेट को कंट्रोल करने के लिए स्विच के तो कटौती हो रही है। तो इस केस में हम लोग क्या करते हैं, हमेशा जब भी इस तरह से स्विच घटने लगे तो हम लोग इंडिकेटर को लास्ट में लगाने का कोशिश करते हैं। मतलब देख लेते हैं कि हमारा switch_board में जो है सभी स्विच के लिए संख्या हो गई है, तो हम लोग इंडिकेट तब ठीक है, नहीं तो मतलब कहने का अर्थ है यहाँ छः पॉइंट रहता तो इंडिकेटर हम सेट कर सकते थे, लेकिन सात पॉइंट हो रहा है तो हम लोग को यहाँ से इंडिकेटर हटाना पड़ेगा। समझ में आ गया क्यों हटाया, क्योंकि स्विच सेट करने के लिए जगह घट रहा था इसलिए। तो अब बात उठता है कि, कि इंडिकेटर को कहाँ प्लेस किया जाए, क्योंकि हर एक सेक्शन में सप्लाई जा रहा है कि नहीं इसको चेक करने के लिए एक इंडिकेटर ही माध्यम होता है जिससे पता चलता है कि हाँ अगर लाइट ऑफ है तो, या पंखा सभी चीज़ ऑफ है तो इंडिकेटर के माध्यम से पता चलता है कि हाँ लाइन है। तो बारह मॉडल में हम लोगों ने क्या क्या लगाया, सात पॉइंट के लिए स्विच लगाया, एक फैन डिमर लगाया, एक दस एम्पेयर का सॉकेट और एक स्विच लगाया और सिक्स सी एम सी बी लगाया, इतना ही लग सकता है। अब आते हैं हम लोग बेड स्विच के लिए जो आठ मॉडल लगाए हैं बेड स्विच के लिए साउथ साइड में, उसका कारण क्या है। तो यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ की टू, यहाँ पे भी एक सॉकेट लगेगा, पावर सॉकेट लगेगा। तो पावर सॉकेट लगेगा तो वो देखिए पावर सॉकेट लगेगा तो वो दो मॉडल लेगा, सॉकेट पावर लेता है तो स्विच एक लगेगा इसके लिए स्विच। अब बेड स्विच लगाए हैं तो दो टू वे स्विच लगेगा, दो टू वे स्विच लगेगा।
किस लिए? एक फ़ैन के लिए, एक बल्ब के लिए, होल्डर वाले बल्ब के लिए, ठीक है। तो कितना हो गया हमारा? दो एक तीन दो पाँच। और कुछ बचा क्या? देख लेते हैं। दो मोडलर लग, दो मोड, दो, दो मोडलर की जगह सॉकेट लिया, उसको कंट्रोल के लिए स्विच मिला, उसके बाद दो टू वे स्विच लग गया आपको उसको कंट्रोल करने के लिए। टू, दो स्थानों से पंखा और बल्ब को जलाने के लिए। अब हमारे पास बच गया कितना जगह? हमारे पास बच गया तीन जगह। तीन जगह किस लिए बचा? तो तीन जगह में हम लोग एक में इंडिकेटर लगा सकते हैं। एक इंडिकेटर यहाँ फिट हो जाएगा। अब बारह मॉडल में नहीं फिट हुआ तो यहाँ तो फिट कर सकते हैं, फिट हो गया। और बाकी में हम लोग जो बचा जाएगा उसमें डम्मी प्लेट, ब्लैंक प्लेट लगा देते हैं, ब्लैंक प्लेट लग जाता है, ठीक है, ब्लैंक प्लेट। तो समझ में आ गया क्यों, कैसे हम लोगों ने डिसाइड किया कि आठ मॉडल लेंगे। यहाँ पर टोटल देखते हैं अगर हमारा कितना हो रहा है, तो दो दो चार दो छः, छः मॉडलर से भी काम चल सकता था, लेकिन एक एक्स्ट्रा लेके इसलिए चलते हैं क्योंकि इन केस ऑफ अगर कोई प्लानिंग में चेंजेस होता है या कोई स्विच बढ़ाने का घटाने का बात होता है तो सेफ, सेफ जोन में काम करने के लिए एक अधिक लेके ही चलना बेटर रहता है, कम लेके चलना बेटर नहीं रहता है। तो क्योंकि छः मॉडल और आठ मॉडल में ज़्यादा साइज में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता है, तो इसलिए हम लोग छः के बदले आठ यूज कर सकते हैं रिस्क से, रिस्क जोन से बच सेफली बाहर आने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने लिख दिया आठ मॉडल के लिए दो मॉडल का पावर सॉकेट लगेगा और एक स्विच लगेगा, दो टू वे स्विच लगेगा और एक इंडिकेटर लगेगा। इंडिकेटर बारह मॉडलर में नहीं लगाया, इसलिए मैं आठ मॉडलर में यहाँ पे साउथ साइड में लगा रहा हूँ बेड स्विच के पास, ठीक है। नहीं तो दो जगह इंडिकेटर लगाने की ज़रूरत नहीं है। हम लोगों ने अभी switch_board का बात हो गया, बेड स्विच का बात हो गया। अब बात करेंगे हम लोग यहाँ पे दो मोटर का एसी का। तो देखिए यहाँ पे टू मोटर जानते हैं कि यहाँ पे एक सॉकेट लगेगा, पावर सॉकेट बीस एम्पियर का पावर सॉकेट लगेगा जो दो मोटर लेगा, ठीक है, मतलब दो मोटर का जगह लगेगा, तो एक ही तो सॉकेट यही जगह खा लेगा, यूज़ कर लेगा, यूटिलाइज कर लेगा। और दूसरा नीचे जो है वहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर अगर लगाना चाहें तो एक एमसीबी लग जाएगा पच्चीस सी का, पच्चीस सी का एमसीबी लग जाएगा, वो भी जगह लगा, एक मोटर का जगह लगेगा। और इसके साथ हम पावर स्विच ले सकते हैं, लगभग सोलह एम्पियर बीस एम्पियर के आसपास में वो स्विच का कैपेसिटी होता है पावर स्विच का, तो वो एक ले सकते हैं स्विच, जिससे कि बार बार एमसीबी को ऑन ऑफ करने की ज़रूरत ना पड़े, इसलिए ले सकते हैं। तो ये एक मॉडलर का जगह लगेगा। तो हमारे पास दो मॉडलर नीचे लग गए और दो मॉडलर का सॉकेट ऊपर लग गया, ठीक है। इसलिए हम लोगों ने इस तरह का व्यवस्था किया है। अब यहाँ देखते हैं तो यहाँ पे हम जानते हैं कि यहाँ आठ मॉडलर लगा। अब क्यों लगा, तो इसका कारण ये है कि हम एक टीवी को सप्लाई देने के लिए सॉकेट स्विच चाहिए, सॉकेट प्लस स्विच, ठीक। फिर डिश टीवी को सप्लाई देने के लिए चाहिए सॉकेट और स्विच। तो ये दो मॉडलर, एक मॉडलर, दो मॉडलर, एक मॉडलर, ठीक। उसके बाद डिश टीवी का जो तार आता है तो डिश टीवी सॉकेट आता है, तो वो एक मॉडलर का जगह लेता है, डिश टीवी सॉकेट, तो ये लेता है एक का जगह, ठीक है। तो कितना हो गया टोटल, तीन ऊपर तीन इधर, तीन तीन छः एक सात। तो जो सात का जगह ले लिया है तो हम आठ लिए तो अच्छी बात है, रिस्क जोन से बाहर है, तो एक ब्लैंक प्लेट लगा देंगे। तो इस प्रकार से हम यहाँ पे आठ मॉडलर का सेटिंग किए हैं। तो हम लोगों ने देखा कि कैसे एक रूम में हम लोग बैंड कैसे गिराते हैं और किस प्रकार से झिर्री काट के G I box setting करते हैं, कौन सा बॉक्स सेट करना है होता है, क्या प्लानिंग का आधार है, ये सभी चीज़ों के बारे में मैंने डिस्कस किया। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि एक कमरे में चाहे वो गेस्ट रूम का कमरा हो या चाहे living room का कमरा हो, दोनों का कंसेप्ट एक ही हो सकता है। मैक्सिमम कंसेप्ट यही चलता है, मिनिमम इससे कम हो सकता है। हो सकता है उसमें टीवी ना हो, हो सकता है उसमें एसी ना हो, तो कुछ ना कुछ जो भी रहेगा इसी प्लानिंग के हिसाब से रहेगा। मैक्सिमम इसी प्लानिंग के हिसाब से रहेगा, मिनिमम कुछ भी हो सकता है, इससे कम हो सकता है, लेकिन रहेगा वही चीज़ जो इसमें मैंने बताया है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा किस प्रकार से मैंने टॉप व्यू को रिप्रेजेंट करते हुए साथ ही साथ उसके साथ साइड व्यू को रिप्रेजेंट करते हुए आप लोग को समझा दिया है कि हम लोग छत के slab piping ख़त्म होने के बाद, सेंटरिंग खुलने के बाद बैंड से जो बैंड गिरा था उससे पाइप को कनेक्ट करके बॉक्स को कैसे कनेक्ट करते हैं। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आप लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।